हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Gayatri veg kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ macaroni यानी कि pasta. छोटी छोटी भूख के लिए शाम के नाश्ते में बनाएँ pasta. मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से pasta बनाना बताऊंगी। झटपट तैयार हो जाएंगे pasta बनकर। तो चलिए हम बनाते हैं टेस्टी टेस्टी pasta. सबसे पहले मैं यहाँ डेढ़ सौ ग्राम pasta ली हूँ। इसे हमें उबालना है। इसे तब तक उबालना है जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए। पानी को उबाल आने तक अच्छी तरह से हम गर्म कर लेंगे। पानी में उबाल आ गई है। इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसके बाद हम इसमें pasta डालेंगे। सारे पास्ते को हम इसमें डाल लेंगे। आप किसी भी डिज़ाइन का pasta ले सकते हैं। इसे हमें अच्छी तरह से चलाना है ताकि ये तली में चिपके नहीं। इसे हमें पाँच से छः मिनट पका लेना है। इसे ओवर कुक नहीं करना है। पाँच से छः मिनट पकने के बाद इसे हम चेक कर लेते हैं। देखिए, अच्छी तरह से pasta पक चुकी है। अब इसे हमें अच्छी तरह से पास्ते को छानकर एक बॉल में निकाल लेंगे। पास्ते को छानकर एक बॉल में निकाल लिए हैं। इसे हमें ठंडे पानी से धोना है। ठंडे पानी से धोने के बाद एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। इसमें हम तीन से चार चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गई है। इसमें हम तीन से चार हरा कटा हुआ मिर्च डालेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को आप स्किप कर सकते हैं। दो कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसे हमें एक मिनट अच्छी तरह से भून लेना है। अच्छी तरह से प्याज भून गई है। अब इसमें हम लहसुन और अदरक का दरदरा पेस्ट बना लिए हैं, उसे भी हम डालकर एक मिनट भून लेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट भूनने के बाद इसमें हम सारे पास्ते को डाल देंगे। पास्ते को भी हमें दो मिनट तक भूनना है। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। मसाले डालने के बाद हमें इसे दो मिनट चलाते हुए भून लेना है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
एक बड़ा चम्मच टमाटो सॉस डालेंगे और एक बड़ा चम्मच चिली सॉस डालेंगे। सॉस डालने के बाद इसे हमें एक मिनट और भून लेना है। पास्ते को भूनने के बाद इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे कटा हुआ। पास्ता पूरी तरह से हमारा तैयार है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं एक प्लेट में। एक प्लेट में सर्व करने के बाद इसे हम टमाटो सॉस से गार्निश कर लेंगे। टेस्टी टेस्टी पास्ता बनकर तैयार है। आप इसे शाम के नाश्ते में खाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।